तृतीय खंड, स्तोत्र तिहत्तर से नवासी। स्तोत्र तिहत्तर, बहत्तर। दुष्ट का असार वैभव, एक स्तोत्र आसाफ का। इस्राएल के लिए ईश्वर कितना भला है, उन लोगों के लिए जिनका हृदय निर्मल है। फिर भी मेरे पैर लड़खड़ाने लगे और मैं गिरते गिरते बचा, क्योंकि दुष्टों को फलते फूलते देखकर मैं घमंडियों से ईर्ष्या करने लगा। उन्हें कोई कष्ट नहीं होता, उनका शरीर हृष्ट-पुष्ट है। वे दूसरों की तरह परिश्रम नहीं करते और उन पर विपत्ति भी नहीं पड़ती। इसलिए वे घमंड को कण्ठहार की तरह पहनते और हिंसा को वस्त्र की तरह ओढ़ते हैं। उनके जटिल हृदय से अधर्म उत्पन्न होता है। उनके मन के बुरे विचार असंख्य हैं। वे उपहास करते और द्वेषपूर्ण बातें कहते हैं। वे अपने घमंड के आवेश में दूसरों को धमकाते हैं। वे स्वर्ग के विरुद्ध बोलते हैं। उनकी जिह्वा पृथ्वी भर की बात करती है। ईश्वर की प्रजा उनकी ओर अभिमुख हो जाती है और उनमें कोई दोष नहीं पाती। वे कहते हैं, ईश्वर कैसे जान सकता है? क्या सर्वोच्च प्रभु को ज्ञान होता है? देखो, दुष्ट लोग ऐसे ही होते हैं। वे निश्चिंत होकर अपना धन बढ़ाते जाते हैं। निश्चय ही मैंने व्यर्थ अपने हृदय को निर्मल रखा, व्यर्थ ही निर्दोष होकर अपने हाथ धोए। मैं हर समय मार खाता हूँ। मुझे प्रतिदिन प्रातःकाल दंड दिया जाता है। यदि मैं कहता मैं उनकी तरह बोलूँगा तो तेरे पुत्रों की पीढ़ी के साथ विश्वासघात करता। मैंने इस रहस्य पर विचार किया, किंतु वो मुझे भारी लगा। तब मैंने ईश्वर के मंदिर में प्रवेश किया और उन लोगों की अंतगति को समझा। निश्चय ही तू उन्हें पिच्छल भूमि पर रखता है और उन्हें विनाश के गर्त में गिरने देता है। क्षण भर में उनका विनाश हो जाता है। वे आतंकित होकर पूर्णतया समाप्त हो जाते हैं। प्रभु, नींद से जागने पर जिस प्रकार स्वप्न मिट जाता है, उसी प्रकार तू उठकर उनका तिरस्कार करेगा।
जब मेरा मन कटुता से भरा था और मेरा हृदय दुखी था तो मैं मूर्ख और नासमझ था। मैं तेरे सामने पशु जैसा था। फिर भी मैं सदा तेरे साथ हूँ और तू मेरा दाहिना हाथ पकड़कर अपने परामर्श से मेरा पथ प्रदर्शन करता है और बाद में मुझे अपनी महिमा में ले चलेगा। तेरे सिवा स्वर्ग में मेरा कौन है? मैं तेरे सिवा पृथ्वी पर कुछ नहीं चाहता। मेरा शरीर और मेरा हृदय भले ही क्षीण हो जाए, किंतु ईश्वर मेरी चट्टान है, सदा के लिए मेरा भाग्य है। जो तुझे त्याग देते हैं वे नष्ट हो जाएंगे, जो तेरे साथ विश्वासघात करते हैं तू उनका विनाश करता है। ईश्वर के साथ रहने में मेरा कल्याण है। मैं प्रभु ईश्वर की शरण आया हूं। मैं तेरे सब कार्यों का बखान करूंगा।